Hello everyone, welcome to inspire mathematics classes. अगला वीडियो में Integration, Method of Substitution का शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का मैंने क्वेश्चन नंबर 12 तक किया था। आप क्वेश्चन 13 से स्टार्ट करूंगा। तो स्टूडेंट्स वीडियो पूरा अच्छी तरह से देखना और मैं बहुत अच्छी तरह से समझाऊंगा आपको, अच्छी तरह से समझो, ঠিক আছে, খুব ভালো করে বোঝো, সুন্দর করে বোঝাচ্ছি, খুব সুন্দর করে বোঝো, খাতা পেন নিয়ে অঙ্কগুলো তুলে নাও, বাড়িতে প্র্যাকটিস করবে, খুব ইম্পর্ট্যান্ট। বিভিন্ন মেথড আমি দেখাবো তোমাদের, ভালো করে দেখে নাও। क्वेश्चन नंबर 13 PART-1, ये क्या है? क्वेश्चन नंबर 13 PART-1, ठीक है। Integral x plus one d x divided by under root of one minus two x minus square. Question के देखो one minus two x minus x square, ये क्या है? तो पहले जैसे मैंने बताया, देखो इसमें जो अंडर रूट में जो है, রুটের ভেতরে যেটা আছে এর ডেরিভেটিভ উপরে আসছে কিনা, one minus two x minus square, এর ডেরিভেটিভ দেখো উপরে আসছে, এর ডেরিভেটিভ কত হবে? One zero minus two minus two x, তো মাইনাস টু কমন নিলে উপরে চলে আসবে, तो one minus two x minus x square, इसको डेरिवेटिव कर लो, तो क्या है, तो इसको जेड स्क्वायर पकड़ लो, let z square, then this will be minus two minus two x, ठीक है, d x is two z d z, पूरा क्लियर। अब ये क्या हो जाएगा, माइनस टू कॉमन लो, one plus x d x two z d z, ये टू टू कैंसिल हो जाएगा। तो फिर यहाँ से आप हमको क्या निकालना है, यहाँ से आपको निकालना है x plus one d x, क्योंकि इसमें एक्स वेरिएबल है, डी के साथ क्या है एक्स, तो इसमें एक्स से पूरा जेड को जेड से कन्वर्ट करना जरूर है। तो মানে एक्स থেকে পুরো জেড ভেরিয়েবলে নিয়ে আসতে হবে, কেন কি না তুমি एक्स वेरिएबल ছিল, ধরেছো কি जेड स्क्वायर, तो जेड वेरिएबल हो गया ना, तो इसीलिए एक्स वेरिएबल से, वेरिएबल से जेड वेरिएबल में कन्वर्ट करना जरूरत है। तो इसके मिल गया, अब यहाँ बैठा दो, क्या हो जाएगा integration, then integration converted to z d z under root of z square, ये काट जाएगा क्योंकि ये जेड, जेड स्क्वायर मीन्स क्या है, जेड है, तो जे जे काट के मतलब ये हो जाएगा डी जेड, पूरा क्लियर। ये थोड़ा माइनस है ना, तो ये माइनस होगा, मतलब माइनस, तो ये हो जाएगा माइनस जेड प्लस सी, मतलब माइनस जेड का वैल्यू क्या हो जाएगा under root of one minus two x minus x square plus c, ये हो जाएगा आंसर, पूरा क्लियर। अब चलो 13 PART-2 में क्या है देखता हूँ। 13 PART-2 क्या है, 13 PART-2 এ বইতে যেটা আছে 13 PART-2 किताब में, किताब में जो है 13 PART-2 integral four minus four x, ठीक है, four x minus three d x, four x minus three d x cube root of, cube root of four x square ये है क्वेश्चन। तो इसमें देख लो क्यूब रूट है, इसमें क्यूब रूट घनमूल, तो क्यूब रूट का अंदर में क्या है, four x square minus six x plus nine. पहले तो इसके, पहले देख लो इसका डेरिवेटिव ऊपर में आ रहा है क्या, इसका डेरिवेटिव क्या हो जाएगा टू एक्स मतलब एट एक्स माइनस सिक्स, तो एट में टू कॉमन ले लो ये आ जाएगा। तो इसमें फोर एक्स स्क्वायर पहले जैसा सेम मेथड, सेम मेथड में हो जाएगा। ये आप खुद घर में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो four x square minus six x plus nine, इसको जेड क्या मतलब क्यूब है ना, तो जेड क्यूब पकड़ लेना। मैंने वीडियो में ब-, ब-, बताया, अगला वीडियो में बहुत अच्छा तरह से बताया कौन सा क्यूब धरोगे। क्यूब रूट हो तो क्यूब पुट करो, अगर फोर्थ रूट होगा तो जेड पावर फोर पुट करोगे, जितना भी रूट होगा उतना पावर पुट करोगे, ठीक है। तो ये हो गया, मैंने पह-, पहला वीडियो में बताया अच्छी तरह से, मतलब अगला वीडियो में, ओके। तो आप देखो इसका डेरिवेटिव क्या हो रहा है, एट एक्स माइनस सिक्स, और इधर एक्स वाला है तो सो डी एक्स, और जेड क्यूब का derivative three z square d z, okay. आप देखो, अच्छा स्टूडेंट्स, मैं एक ये कंटिन्यू करूंगा, मैं एक बात बताना चाहता हूँ, जो स्टूडेंट्स अभी न्यू आए हो इस चैनल में, inspire mathematics classes YouTube channel, तो इसमें PLAYLIST में जाओ, उसके, उसमें आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा PLAYLIST में, PLAYLIST, ठीक है। इस चैनल का PLAYLIST में जाओ, PLAYLIST, PLAYLIST में जाओ, उसका, उसमें सब मिल जाएगा। मतलब अगर डिफरेंशिएशन class 12 S.N.Dey differentiation, class 12 S.N.Dey integration, class 12 S.N.Dey inverse circular function, आपको सब कुछ मिल जाएगा, PLAYLIST में जाओ। अगर एनसीईआरटी बुक का सॉल्यूशन मिलेगा तो PLAYLIST में जाओ, वहाँ भी मिल जाएगा। PLAYLIST में सर्च करो NCERT class 12 differentiation, NCERT class 12 integration, सब कुछ मिल जाएगा, ठीक है। वो शेयर जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, খুব বেশি করে শেয়ার করো যাতে করে পরের ভিডিওগুলো আপলোডিং कंटिन्यू করতে পারি। Next video, next chapter and next part का वीडियो अगर कंटिन्यू कर सकता हूँ, इसीलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, बेशी করে शेयर करो সবাই, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, आप कॉमन ले लो टू, तो हो जाएगा four x minus three d x three z square d z. अब ये हमको चाहिए क्या, four x minus three d x, यहाँ से निकाल लो four x minus three d x three z square d z by two, पूरा क्लियर ये मिल गया। अब ये इसमें बैठा दो, क्योंकि इसको एक्स से जेड में कन्वर्ट करना है, तो क्या हो जाएगा three z square d z by two, आप क्यूब जेड क्यूब, पूरा क्लियर। तो इसमें पूरा एक्स था, जेड में कन्वर्ट कर दिया, क्योंकि डी के साथ क्या है एक्स वेरिएबल। अब देखो डी के साथ है जेड, मतलब जेड में कन्वर्ट हो गया। तो ये होता है एक्स से जेड से कन्वर्ट पूरा। आप देखो कांस्टेंट क्या है, थ्री बाई टू, वो तो बाहर आ जाएगा, इसमें जेड स्क्वायर डी जेड और जेड क्यूब का रूट क्या हो जाएगा, क्यूब रूट जेड ही हो जाएगा। तो ये हो जाएगा three by two integral z d z, तो ये क्या हो जाएगा three by two Z square by two, मतलब ये हो जाएगा three upon four Z square plus c दे दो इंटीग्रेटिंग कांस्टेंट, तो ये हो जाएगा three upon four Z square, ठीक है। जेड का वैल्यू क्या है, जेड क्यूब ये है ना, तो जेड क्या हो जाएगा इसमें, इसमें से जेड क्या हो जाएगा, जेड हो जाएगा four x square minus six x plus nine whole to the power one by three, ये हो गया जेड का वैल्यू, क्लियर। तो ये जेड का वैल्यू यहाँ बैठा दोगे तो क्या हो जाएगा, टू है तो टू बाई थ्री हो जाएगा, तो इसीलिए ये हो जाएगा four x square minus six x plus nine whole to the power two by three plus c, ये हो गया आंसर। पूरा क्लियर, देखो अच्छी तरह से पूरा क्लियर। आप देखो क्वेश्चन नंबर है, ठीक है, ये क्वेश्चन, क्वेश्चन तो थर्टीन हो गया, आप क्वेश्चन नंबर फोर्टीन और फिफ्टीन पूरा सेम टाइप है, तो इसीलिए क्वेश्चन नंबर हम, हम फिफ्टीन दिखा रहे हैं और फोर्टीन आप हाउस में करो आपको हो जाएगा। अगर नहीं होगा तो आप यूट्यूब में कमेंट के लिख के दो ये शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन का sir short answer type question का फोर्टीन क्वेश्चन फोर्टीन नहीं हुआ, तो हम हर कमेंट का लेके जिसका सॉल्व नहीं होगा उसका सॉल्व करके अगला वीडियो में अपलोड कर दूंगा, ठीक है। इसीलिए आप तुरंत अभी अभी सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दे देना जरूर, क्योंकि जब बेल आइकन आप देंगे तो अब आपको क्या मिलेगा, नोटिफिकेशन मैसेज मिल जाएगा, तो अब आप घर में इसका सॉल्यूशन प्रैक्टिस कर सकते हो, प्रैक्टिस करोगे अच्छी तरह से, ठीक है। तो आप देखो क्वेश्चन फोर्टीन ये हो गया होमवर्क। आप क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, फिफ्टीन क्या है, d x by under root of four x plus three minus under root of four x minus three. तो ये इस टाइप ऑफ जब क्वेश्चन आएगा तो इसको रैशनलाइजिंग ऑफ डिनोमिनेटर क्या करना है, जैसे रैशनलाइजिंग ऑफ डिनोमिनेटर मतलब डिनोमिनेटर মানে হর, হরের করণী নিরসন, হরের করণী নিরসন করতে হবে তোমাদের, এইরকম টাইপের কোশ্চেন হলো। কোশ্চেন নাম্বার চোদ্দোটো পুরো সেম টাইপ, তো চোদ্দোরও হরণী নিরসন করতে হবে।
হরের করণী নিরসন, रेशनलाइजिंग ऑफ डिनोमिनेटर। तो आफ्टर रेशनलाइजिंग ऑफ डिनोमिनेटर क्या मिलेगा, ये हो जाएगा four x plus three plus under root of four x minus three, और इसमें से भी वो हो जाएगा four x plus three under root of four x minus three, four x plus three plus under root of four x minus three, ठीक है। आप देखो ये a b a minus plus b, तो a square minus b square हो जाए, मतलब क्या हो जाएगा, ये four x plus three whole square four x minus three का होल स्क्वायर, पूरा क्लियर। ये हो जाएगा under root of four x plus three plus under root of four x minus three d x, d x दे दो, ठीक है। आप क्या है, आप इसको सिंप्लीफाई करो, क्या हो जाएगा, अंडर रूट उठ जाएगा, फोर एक्स प्लस थ्री के स्क्वायर रूट है ना, वर्गमूल, तो फोर एक्स माइनस थ्री, तो इसमें माइनस आ गया, इसीलिए माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, क्लियर। तो ये हो गया four x plus three plus under root of four x minus three d x. आप देखो ये four x four x cancel हो जाएगा, थ्री प्लस थ्री सिक्स, ये हो जाएगा बाहर हो जाएगा। तो अब Integration क्या हुआ, under root of four x plus three d x plus integration four x minus three d x, पूरा क्लियर। अब देखो स्टूडेंट्स, ये इसीलिए रेशनलाइजिंग ऑफ डिनोमिनेटर किया, হরের করণ নিরসন কেন করা হলো, যাতে করে এই নিচেরটা উপরে চলে আসবে, তাহলে তুমি ইজিলি ইন্টিগ্রেশনটা করতে পারবে। रेशनलाइजिंग ऑफ डिनोमिनेटर इसलिए किया जे ये जो नीचे में था अंडर रूट वो नीचे में नहीं रहेगा, ऊपर में चला आएगा, तो ऊपर में जब आएगा you can now use easily integration. अब ये Integration आप कैसे करोगे आपको दिखा रहा हूँ विदाउट पुटिंग। अगर पुट करोगे तो क्या होगा, इसको जेड स्क्वायर पकड़ना है, इस Integration में four x four x plus three को जेड स्क्वायर पकड़ना होगा, और ये फोर एक्स माइनस थ्री को और एक अलग जेड छोड़ के पी और एम पकड़ना होगा। तो अगर पुट इतना पुट करोगे थोड़ा लेंदी हो जाएगा, अगर पुट नहीं करना चाहते हो तो क्या करना है, हम दिखा रहे हैं आपको, देखो अच्छी तरह से। ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्स, ठीक है, और ये क्या है, integral four x plus three whole to the power half, और ये है four x minus three whole to the power half d x. आप देखो फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला है integral x power n d x. क्या फॉर्मूला है, x power n plus one plus one. मैं जो अभी बताऊंगा वो अच्छी तरह से, अच्छा तरह से ध्यान से सुनो, बहुत अच्छी तरह से सुनो, যেটা বলছি খুব ভালো করে মন দিয়ে শোনো। সেটা হচ্ছে x to the power n এর ফর্মুলা কি, আমি পুটিং ছাড়া করছি কিন্তু কোনো জেড বা এম পুটিং করছি না।
বই হয়তো তোমাদের পুটিং করে দেওয়া আছে, পুটিং করে দেখিয়ে দিতে পারি, আগে এটা দেখাই, ঠিক আছে। পুটিং ছাড়া যদি করো, পুটিং করলে কি হচ্ছে একটু লেন্দি হয়ে যাবে। তো এক্স টু the power n এর ফর্মুলা এটাই, ফর্মুলা ডাইরেক্ট পুট করে আমি করবো। কীভাবে করবো, এক্স পাওয়ার এন এর ফর্মুলা এটা, তো এই ব্র্যাকেটের মধ্যে কি আছে, ব্র্যাকেটের মধ্যে এক্স আছে, তো x is a linear, in bracket क्या है एक्स, तो x is a, x is a linear, linear मतलब एक्स का पावर कितना है वन, दैट इज एक्स का पावर है वन, एक्स मीन्स एक्स का पावर है वन, तो एक्स का पावर वन लीनियर, तो लीनियर का होल टू दी पावर एन, तो इसीलिए इसका ब्रैकेट में क्या है लीनियर है ना, four x plus three x का पावर तो वन है, तो लीनियर है। लीनियर का फॉर्म क्या है, लीनियर का फॉर्म है ये ए एक्स प्लस बी, ये है लीनियर का फॉर्म। अगर एक्स स्क्वायर हो जाएगा तो हो जाएगा क्वाड्रेटिक, मतलब द्विघात, एक्स स्क्वायर है तो क्वाड्रेटिक द्विघात, लेकिन ये एक्स पावर वन है तो लीनियर, एक्स पावर जब वन होता है लीनियर, तो ये लीनियर है, तो ये फॉर्मूला यू कैन यूज, मतलब ये क्वेश्चन ये Integration इस, इस Integration से मैचिंग हो रहा है, ठीक है। अगर इसमें एक्स स्क्वायर हो जाए तो ये फॉर्मूला नहीं होगा, क्योंकि इसका ब्रैकेट में क्या है एक्स लीनियर है, द्विघात क्वाड्रेटिक नहीं है, तो इसीलिए इसका अगर quadratic four x square plus three होता तो Integration ये फॉर्मूला यूज से नहीं होता, लेकिन इसमें लीनियर है तो इस भी में लीनियर है, तो दोनों मैच हो रहा है, तो अब ये formula you can use here. तो अब ये हो जाएगा वन अपॉन सिक्स, ये हो जाएगा four x plus three whole to the power n plus one, clear, upon n plus one, clear. और क्या है अंदर में क्या है एक्स है, लेकिन अंदर में एक्स नहीं है, फोर एक्स प्लस थ्री है, तो जिसको एक्स आप पकड़ लिया था तो उसको नीचे से डी डी एक्स करना है, क्योंकि ये Integration है। अगर डेरिवेटिव में होता तो साइड में गुण करना होता आपको, लेकिन Integration में नीचे में होगा, चेन रूल की तरह। डेरिवेटिव में जैसे चेन रूल किया था ना, उसी का तरह इसमें नीचे होगा, डेरिवेटिव में साइड में गुण होता, क्योंकि इसको आप एक्स मान लिया, एक्स मान लेके इसको फॉर्मूला यहाँ यूज किया। क्लियर, पूरा क्लियर है ना। अगर किसी की तरह दिक्कत हो समझ में, কোনো রকম যদি কারো বুঝতে অসুবিধা হয় তোমরা ভিডিওতে কমেন্ট করো, কোনো রকম যদি বুঝতে অসুবিধা হয় ভিডিওতে কমেন্ট করো, আমি পরের ভিডিওতে আরও আচ্ছা করে আচ্ছা আচ্ছা করে এই পেজটা নিয়ে আমি সুন্দর করে আরও বুঝিয়ে দেবো, কোনো রকম সমস্যা হবে না। কমেন্ট করো, বেশি করে শেয়ার করো যাতে সবাই পায়। শেয়ার করলে আমি এটা কন্টিনিউ করতে পারবো আপলোডিং, নাহলে আমি আপলোডিং কন্টিনিউ করতে পারবো না। ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर कीजिए, हाफ प्लस वन मैं बार बार बोलो, कृपा कीजिए शेयर कीजिए। ये हो जाएगा d d x of four x minus three, पूरा सेम टाइप जैसे ऐसे किया उसी तरह ये होगा, सेम फॉर्मूला यूज होगा ना, क्योंकि इसका ब्रैकेट में भी लीनियर है, ठीक है। तो ये हो जाएगा सिंपल क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री बाई टू, आप सिंप्लीफाई करो, ये हो जाएगा क्या फोर और एक्स का वन और थ्री तो कांस्टेंट जीरो, तो ये हो जाएगा four x plus three whole to the power three by two plus ये हो जाएगा three by two four into one plus zero, clear. और ये हो जाएगा, ये माइनस है, ठीक है, माइनस है, इसमें प्लस माइनस जो भी दो, लेकिन माइनस तो है ना, इसलिए माइनस दे रहा हूँ। तो four x minus three whole to the power three by two, पूरा क्लियर। आप देखो क्या है, क्या है वन अपॉन सिक्स, इसमें क्या है फोर और थ्री बाई टू मतलब टू टू कैंसिल हो जाएगा, टू हो जाएगा थ्री टू सिक्स हो जाएगा, तो इसमें भी सिक्स हो जाएगा, तो one by six, one by six क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा ना, तो वन बाई सिक्स बाहर आ जाएगा। ये हो जाएगा four x plus three whole to the power three by two plus four x minus three whole to the power three by two. तो ये अल्टीमेट आंसर क्या होगा, सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स और ये clear, where c is the integrating, integrating constant, clear. देखो अच्छी तरह से देख लो, तो ये हो गया आंसर। ओके, अब चलो क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन में चला जाऊं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, अब चलो क्वेश्चन नंबर क्या है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखो, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन सेवनटीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और सेवनटीन बिल्कुल सेम टाइप है। तो मैंने पहले बताया ना, पहले फर्स्ट Indefinite Integration का जो वीडियो था उसमें अच्छी तरह से, अच्छी तरह से बताया जे अगर इम्प्रॉपर फ्रैक्शन और प्रॉपर फ्रैक्शन, रैशनल जो फंक्शन है, improper function and rational function, improper function and proper function क्या है ना, ऊपर में जो मैक्सिमम पावर है पॉलिनोमियल फंक्शन का, नीचे में जो पॉलिनोमियल फंक्शन का मैक्सिमम पावर है, ऊपर से पावर नीचे से पावर से अगर ज़्यादा है तो डिवाइड कर देना। तो ये सेम होगा सिक्सटीन पार्ट, तो एक्स माइनस ए, ये तो बहुत इजी है। सिक्सटीन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन का है Integration एक्स माइनस ए है और नीचे क्या है x plus a d x. तो ये देखो क्या करना है, मैंने बताया, फिर से मैं एक बार बता दिया, q x by p x, ये एक पॉलिनोमियल फंक्शन, ये एक पॉलिनोमियल फंक्शन। तो ऊपर में ये जो पॉलिनोमियल फंक्शन, इसका मैक्सिमम पावर इसका मैक्सिमम पावर से ज़्यादा होगा और इक्वल होगा तो हम डिवाइड कर देंगे, मतलब max power, max power of p x, ठीक है, if max power of P F, maximum power of P x is greater than equal to Q x, ठीक है, maximum power of Q x, then you divide P x by Q x, पूरा clear. Maximum power of P x, if maximum power of P x greater than equal to Q x, माने मतलब ग्रेटर देन हो और इक्वल हो, then you divide P x by Q x. इसको कहता है improper fraction, this type of rational function, ठीक है। और यदि लेस है तो डिवाइड करना जरूरत नहीं है। If maximum power of P x, ठीक है, maximum power of P x is less than maximum power of Q x, then not necessary for divide, not necessary for divide, okay. इस टाइम डिवाइड करना जरूरत नहीं है, ओके। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको ये याद रखना जरूरत है, मतलब Integration में ये आपको बहुत हेल्प करेगा। সুতরাং স্টুডেন্টরা এটা খুব ভালো করে মনে রাখবে, কারণ এটা তোমাকে প্রচণ্ড কাজে দেবে ইন্টিগ্রেশনগুলো করতে, মানে ইন্টিগ্রেশনগুলো খুব ইজিতে করে যাবে। Integration দেখবে আমি Indefinite integration বেশ কিছু Integration ছিল, দেখবে মুখে মুখেই হয়ে যাবে অঙ্কগুলো, যদি এই জিনিসটা মনে রাখো। এত এত নর্মালি হবে, এত মানে স্পিডলি হবে, এত সুন্দরভাবে হবে, তুমি কল্পনা করতে পারবে না। সুতরাং এই জিনিসটার সাহায্যে খুব সহজেই হয়ে যাবে। তো তুমি দেখো না এটা কি আছে। আর এই যে আমরা ডিভাইড করবো, you divide P x by Q x, कैसा डिवाइड करोगे? डिवाइड দু ধরনের আছে, একটা নম্বর হচ্ছে divide, divide one number is simple divide, है ना, सिंपल डिवीजन। दो नंबर फैक्टराइजिंग है, फैक्टराइजिंग डिवाइड, और तीन नंबर है कि ऑब्जर्वेशन। ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन क्या चीज़ है? फैक्टराइजिंग डिवाइड क्या है? फैक्टराइजिंग मतलब फैक्टर करके, मतलब ऊपर में कोई फंक्शन है उसको फैक्टर कर दो, नीचे है उसमें काट जाएगा, कैंसिल है, फैक्टराइजिंग हो गया। और सिंपल डिवाइड नॉर्मल जो डिवाइड होता है, ऑब्जर्वेशन, तो ये कैंसिल चाहिए, ये क्वेश्चन छोटा है, मतलब এটা ছোটো কোশ্চেন, ওই জন্য এটা তুমি ফ্যাক্ট তোমার অবজারভেশন মেথডটা অনেক ইজি হবে। কিন্তু যখন তুমি অবজারভেশন করতে পারবে না, जब ऑब्जर्वेशन नहीं होगा, जब किसी डिवाइड में फैक्टराइजेशन भी आपको नहीं हो रहा है, तब सिंपल हो जाएगा। मतलब ये सिंपल बहुत अच्छा चीज़ है, नामेও सिंपल काजेও सिंपल, नाम में भी सिंपल है और काम में भी सिंपल है। मतलब जब टू फैक्टराइजिंग नहीं होगा, जब ऑब्जर्वेशन नहीं हो रहा है, तब आप सिंपल डिवाइड करोगे, आप हर टाइप ऑफ क्वेश्चन सिंपल में हो जाता है। दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन रहेगा तो, तो आपके दिखा रहा हूँ ये तो बहुत इजी क्वेश्चन है, तो इसीलिए इसको ऑब्जर्वेशन में कर लो। कैसा ऑब्जर्वेशन? ये एक्स प्लस ए कर दो, क्योंकि नीचे में है एक्स प्लस है ना, इसीलिए इसको ऑब्जर्वेशन कहता है। और टू ए कर दो, नीचे में एक्स प्लस है, ऊपर में एक्स प्लस है रख दो, तो डिवाइड हो जाएगा, ये हो जाएगा, मतलब ये हो गया, मतलब डिवाइड होने के बाद क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और two a upon x plus, पूरा क्लियर। तो मतलब ये हो गया डिवाइड, मतलब इसका मतलब क्या है, अगर इसको नहीं रख दो, Integration छोड़ दो, डी एक्स ढका दो, तो क्या है function x minus a by x plus a. तो इस, इस फंक्शन का तो Integration करेगा किसका रेस्पेक्ट में, एक्स का रेस्पेक्ट में Integration होगा, क्लियर। तो इसको डिवाइड कर लिया ऑब्जर्वेशन मेथड में, क्लियर, क्योंकि ये बहुत छोटा है, तो आप ऑब्जर्वेशन मतलब आपको देखने से आप you can do it. लेकिन जो क्वेश्चन ज़्यादा, ये जो फंक्शन है, अगर ये फंक्शन ज़्यादा डिफिकल्ट होगा, मतलब देखने से आपको ये ऑब्जर्वेशन के ऑब्जर्वेशन मेथड में आपको divide, if you can not divide by observation method then you adopt simple method. तो सिंपल मेथड में आप ये देखो तो क्या हो जाएगा, x plus a x minus x नीचे में था क्या प्लस, ठीक है, नीचे प्लस था ऊपर में माइनस था, इसमें डिवाइड कर दो, हो जाएगा एक्स प्लस ए, अब माइनस माइनस ये हो जाएगा माइनस टू ए। तो क्या हो गया, एक्स माइनस ए को एक्स प्लस ए से डिवाइड किया, वन ए कोसेंट मतलब भागफल plus remainder minus two a अवशिष्ट, और ये है भाज्य एक्स प्लस ए डिविजर हो गया। तब ये देखो आ रहा है, ये तो प्लस माइनस ये माइनस तो प्लस माइनस हो गया, minus two a by x plus हो गया। इसीलिए सिंपल डिवाइड, कोई भी क्वेश्चन क्वेश्चन डिफिकल्ट हो, सिंपल डिवाइड बहुत अच्छा है। मतलब जो डिवाइड आप ऑब्जर्वेशन मेथड में नहीं हो रहा है, फैक्टराइजेशन मेथड में नहीं हो रहा है, तो आप सिंपल डिवाइड में हो जाएगा। ये अच्छी तरह से समझ लो। तो वन का Integration क्या हो जाएगा এটা, और two a d x upon x plus a, clear. अब ये हो जाएगा x minus two a upon d x by plus a, ये हो जाएगा एक्स माइनस टू ए और log mod plus a plus a, ये हो गया आपका आंसर। पूरा क्लियर, अच्छी तरह से देख लो। मैं जो बताया वो जो मैक्सिमम पावर मिनिमम पावर मतलब ये जो बताया ना, ये आपका अच्छी तरह से याद रखो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्या, ठीक है। और ये चीज मैं फिर भी बताया, Indefinite Integration का जो वीडियो है Indefinite Integration, ठीक है, S.N.Dey का जो फर्स्ट चैप्टर है उसमें जाओ, उसमें भी बहुत अच्छी तरह से बताया, और बहुत सारा इस टाइप का क्वेश्चन है, आप देखने से आपको क्वेश्चन हो जाएगा, ठीक है। तो आप सेवनटीन नंबर में चलो, सेवनटीन क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है, सेवनटीन है two x plus three upon three x minus four. तो इसी का भी सेम टाइप में है, इसका भी ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो छोटो छोटा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन भी छोटा है इसी के तरह, ठीक है, इसका तरह ये क्वेश्चन भी छोटा है, इसको भी डिवाइड कर लो, मतलब आप ऑब्जर्वेशन मेथड में इसको भी डिवाइड कर सकते हो। टू एक्स प्लस थ्री को थ्री एक्स माइनस फोर से ऑब्जर्वेशन मेथड भी डिवाइड डिवाइड कर सकते हो। कैसे दिखा रहा हूँ आपको, ये है थ्री एक्स माइनस फोर, तो इसको कर दो थ्री एक्स माइनस फोर है नीचे, इसीलिए आप ऊपर में थ्री एक्स माइनस चौक कान बूझ के रख दो, ठीक है। डिवाइड करने के बाद तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, इसीलिए इसको रख दो पहले। और इसमें क्या है, इसके साथ क्या है, लेकिन था क्या टू थ्री है, तो थ्री से डिवाइड करना पड़ेगा, ठीक है, थ्री थ्री काट जाएगा तो एक्स हो जाएगा, लेकिन टू था इसीलिए यहाँ टू भी रख दो, क्लियर। तो थ्री थ्री काट जाएगा लेकिन टू रहेगा, तो अब ये तो हो जाएगा एक्स के बाद, ये तो इसके साथ भी मल्टीप्लाई होगा ना क्योंकि ब्रैकेट है, तो क्या हो जाएगा माइनस एट बाई थ्री, तो माइनस एट बाई थ्री हो गया, हो जाएगा, तो प्लस से इसको बैलेंस कर दो एट बाई थ्री, पूरा क्लियर। और था प्लस थ्री एक्स्ट्रा अब हो गया, तो ये क्या हो गया, ये हो गया Two by three three x minus four plus three three nine nine eight कितना हो जाएगा seventeen, seventeen by three upon three x minus four. पूरा क्लियर। ये हो गया ऑब्जर्वेशन मेथड, ठीक है। ये मतलब you divide two x plus three by three x minus four, this divide in this way is called, I am saying observation method. मतलब आपको देख के आप अब डिवाइड कर रहे हो, ठीक है। तो ये हो गया डिवाइड, तो मतलब ये क्या हो जाएगा two by three, this by this cancel हो जाएगा और ये हो जाएगा seventeen by three one upon three x minus four. पूरा क्लियर। अगर आपको इसको इससे डिवाइड करोगे तो क्या हो जाएगा, उसी तरह का होगा, देख लो ये होगा सिंपल डिवाइड। लेकिन इस क्वेश्चन में अगर मान लो आप डिवाइड ऐसा कर नहीं सकोगे, मतलब ये डिवाइड करने का में आपको तो सोचना है, थोड़ा थिंकिंग करना है, लेकिन आप थिंकिंग नहीं कर रहे हो, मतलब এরকম চিন্তা ভাবনা করে তুমি করতে পারছো না ডিভাইডটা, অবজারভেশন অর্থাৎ অবজারভেশন মেথডে তুমি ডিভাইড করতে পারছো না, কারণ অবজারভেশন মেথডে এরকম ডিভাইড করতে গেলে তোমাকে এই চিন্তা ভাবনাটা করতে হবে, কিন্তু সেটা তোমার মাথার মধ্যে আসছে না, তখন তুমি সিম্পল ডিভাইড করে দেবে, কারণ সিম্পল ডিভাইডে অত চিন্তা ভাবনা করতে হবে না, इतना सोचने का जरूरत नहीं है। सिंपल डिवाइड नामो सिंपल, काजेও सिंपल। तो सिंपल में करो तो क्या हो जाएगा, इसमें टू है, इसमें थ्री है, इसीलिए एक्स के साथ क्या मल्टीप्लाई करना पड़ेगा टू बाई थ्री, तो क्या हो जाएगा two x minus eight by three. Clear. अब माइनस करो, कैंसिल हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री प्लस मतलब सेवेंटीन बाई थ्री, तो क्या हो जाएगा, मतलब इसको डिवाइड कर लो क्या हो जाएगा इस टू एक्स प्लस थ्री को थ्री एक्स माइनस फोर से डिवाइड किया ना, two x, two x plus three को थ्री एक्स माइनस फोर से डिवाइड किया तो क्या हो गया two by three plus seventeen by three upon three x minus four. पूरा मिल गया। ये डिवाइड यहाँ से हो गया और ये है ऑब्जर्वेशन मेथड से हुआ। देखो ये और ये पूरा सेम है, इसी का है। मतलब मैं बार बार बता रहा हूँ, जिस टाइम आपको ये ऑब्जर्वेशन मेथड नहीं आएगा, आप थिंकिंग करके ये नहीं बना सकोगे, যেটা তৈরি করতে পারবে না, তখন তুমি সিম্পল ডিভাইডে করবে। কি কি পলিনোমিয়াল ফাংশনের যে ডিভাইডটা সিম্পল ডিভাইডে সব অঙ্কের ক্ষেত্রে সিম্পল ডিভাইডটা ইজিলি হয়ে যাবে, কারণ সিম্পল ডিভাইড তো জানো, ঠিক আছে। যদি সিম্পল ডিভাইড ভুলে যাও, অনেকে আবার ভুলে যায়, आप अगर भूल जाओगे थोड़ा तो याद नहीं है तो सिंपल डिवाइड ऐसा होगा, सिंपल डिवाइड में हर टाइम माइनस होता है, ठीक है, क्लियर। आप देखो क्या हो जाएगा, आप इसका फंक्शन का Integration मतलब इसका Integration इसका Integration यहाँ इसमें बैठा दो तो क्या हो जाएगा Integral Integral two by three plus क्या था, two by three plus seventeen by three, seven by three upon three x, three x minus four, ये है Integration. क्लियर? ठीक है, आप two by three integral d x plus seventeen by three integral d x by three x minus four, तो two by three integral d x का क्या है एक्स, सेवनटीन बाई थ्री, और इसमें इसका डेरिवेटिव क्या आ जाएगा थ्री, जो ऊपर में थ्री एक्स दे दो, ये f dash x by f x log f x, तो इसमें डेरिवेटिव थ्री थ्री दे दो, इसमें थ्री दी बैलेंस कर दो, तो क्या हो जाएगा two x upon three plus seventeen by nine और log of mod three x minus four plus c, ये हो गया प्लस सी, ये हो गया आंसर। तो clear, c where c is the integrating constant. ये कौन सा फॉर्मूला है पता है ना, f dash x by f x log f x, ये हो गया आंसर। अब देखो क्वेश्चन नंबर 19, ये क्या है, टू एक्स प्लस वन को जेड स्क्वायर पकड़ लो, तो क्या हो जाएगा, इसका डेरिवेटिव टू डी एक्स और two z d z, two two cancel हो जाएगा। मैंने बताया अगर कोई स्टूडेंट, मैं एक बात बता रहा हूँ, अगर किसी स्टूडेंट डायरेक्ट ये वीडियो ओपन करेगा तो ये आपको, आप बताएंगे ये कहाँ से आ गया सर, कहाँ से कर दिया। अरे मैंने Integration का फर्स्ट वीडियो से Method of Substitution, इसका वीडियो PART-1 में जाओ, PART-1 PART-2 में ये पूरा क्लियर बता दिया कहाँ से आया, कैसे हुआ। आप ये वीडियो आप डायरेक्ट खोलोगे तो आपको कैसे पता होगा, ठीक है, इसीलिए PART-1 में जाओ, उसमें मिलेगा। PART-1 कहाँ से मिलेगा, इस चैनल का inspire mathematics classes, inspire mathematics class channel में ओपन करो, यूट्यूब में ओपन करके PLAYLIST में जाओ, PLAYLIST में जाने के बाद वहाँ सर्च करो, आपको मिल जाएगा। ठीक है, Indefinite Integration का list, S.N.Dey indefinite integration, S.N.Dey class 12 Method of Substitution, सब कुछ मिल जाएगा। एनसीईआरटी का चाहिए तो चले जाओ एनसीईआरटी class 12 integration, सब कुछ मिल जाएगा। ठीक है, तो अब क्या हो जाएगा टू एक्स जेड, अब यहाँ से हो गया d x equals to z d z, अब यहाँ बैठा तो, तो क्या हो जाएगा, ये Integration हो जाएगा under root of d x इसमें है ना, तो क्या हो जाएगा इसमें यहाँ से एक्स के निकाल लो, यहाँ से एक्स कितना हो जाएगा two x equals to z square minus one और एक्स इक्वल टू एक्स हो गया। आप यहाँ से टू एक्स के वैल्यू बैठा दो तो ये हो जाएगा z square minus one minus five, पूरा क्लियर। टू एक्स निकल गया, जेड स्क्वायर माइनस वन यहाँ बैठा दो जेड स्क्वायर माइनस फाइव और ये हो जाएगा जेड स्क्वायर और डी एक्स है जेड टू जेड। अब क्या हो जाएगा ये z square minus six multiply z square, ये जेड है ये जेड, जेड स्क्वायर हो गया, तो क्लियर। ये under root z square mean z और z mean z, z multiply z, z square, तो अब ये मल्टीप्लाई कर दो four minus six z square D Z. अब ये हो जाएगा z to the power five upon five minus six z to the power two A z three upon three plus c. तो ये हो जाएगा z to the power five upon five minus two z cube plus c, हो गया। आप इसको one by five z power three है ना, तो जेड क्यूब आप कॉमन ले सकते हो, कॉमन ले लो। कॉमन लेने के बाद क्या हो जाएगा, तो जेड क्यूब बाई फाइव अगर कॉमन है जेड स्क्वायर हो जाएगा, ये फाइव टू टेन हो जाएगा और ये टेन हो जाएगा, जेड क्यूब तो कॉमन ले लिया प्लस सी, पूरा क्लियर। आप जेड क्यूब का वैल्यू क्या था, जेड स्क्वायर क्या है टू एक्स प्लस वन, ये पकड़े तो जेड क्या है two x plus whole to the power half, तो ये हो जाएगा two x plus one whole to the power half मतलब थ्री बाई टू, और जेड स्क्वायर का वैल्यू है two x plus one minus ten plus c, मतलब ये हो जाएगा one by five two x plus one whole to the power three by two two x minus nine plus c. ये आंसर पूरा क्लियर, देख लो अच्छी तरह से, ये हो गया आंसर। अगर आप एग्जाम में ये कॉमन नहीं ले नहीं ले सकते हो कोई बात नहीं, जितना भी मोर सिंप्लीफाइड होगा वही आंसर होगा, ठीक है। अब चलो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी। अब question number twenty, question number twenty क्या है, integral two x minus one upon x plus one whole square d x, two x minus one upon x plus one whole square d x. अच्छा ये देखो ये कैसा आपको करना चाहिए, तो अगर ये एक्स प्लस वन को अगर जेड पकड़ लो तो आपको बहुत इजी हो जाएगा। एक्स प्लस वन को जेड पुट कर लो तो क्या हो जाएगा, d x is d z हो जाएगा, इसका डेरिवेटिव वन डी एक्स और इसका डेरिवेटिव वन डी जेड, तो ये हो जाएगा जेड स्क्वायर और एक्स प्लस वन जेड है तो इसको बैठा दो, एक्स प्लस यहाँ से एक्स कितना मिल जाएगा जेड माइनस वन, ठीक है, तो इसमें जेड माइनस वन और माइनस वन और डी एक्स का वैल्यू क्या है डी जेड है। तो आप इसको two z minus two minus one z square, इससे क्या फायदा हुआ, नीचे में इसको क्या है टू एक्स माइनस वन को एक्स प्लस वन से डिवाइड करना पड़ेगा, लेकिन ये तो डिवाइड हो जाएगा क्योंकि ये तो पावर ऊपर का पावर क्या था वन और नीचे में क्या पावर है, नीचे में पावर एक्स का मैक्सिमम पावर टू है, तो ये तो प्रॉपर फ्रैक्शन नहीं है, मतलब ये डिवाइड अगर ऐसा करेगा, ठीक है। तो इसीलिए टू जेड क्या हो जाएगा two by z minus two by z square minus one upon z square d z, पूरा क्लियर। आप इसको।